आप लोगों के दिमाग में भी यह विचार आता होगा कि आखिर नारी का जन्व क्यों मिलता है। आईए जानते हैं इसी के बारे में इसके दो कारण बताये जाते हैं। पहला कारण जो व्यक्ति अपना स्वभाव जैसा बना लेता है, उसे उसके अनुरूपी जन्व राप्त होता है। मान लीजिए, किसी ने अपना स्वभाव पशु जैसा बना लिया है, तो निश्चित रूप से उसका जन्व पशु का ही होगा। किसी तरह अगर किसी ने अपना स्वभाव स्त्रियों जैसा बना लिया है, तो निश्चित रूप उसका अगला जन्मस्त्री रूप में ही होगा। दूसरा कारण प्रत्यू के समय मनुष्य की आसकती जिसमें होती है, उसका जन्म उसी के आधार पर होता है। मान लीजिए, अगर किसी ने प्रत्यू के समय स्त्री को याद करते करते प्राण द्यागे हैं, तो उसका अगला जन्मस्त्री के रूप में ही होगा। अगली वीडियो में धरब से जुड़ी कुछ रोचग्यान के लिए आप हमारे चैनल धर्मार्थ लोग को सब्सक्राइब करें जिससे हमारी वीडियो आप तक पहुचते रहे हैं।